अगर प्रेस्ट की ताकत को समझना हो तो अकबर इलाबादी की मश्यूर पंक्तियां काफी कुछ बया करती है अकबर इलाबादी ने कहा है कि खीचो न कमान न तलवार निकालो जब तोक मुकाबिल हो तब अकबर निकालो इन लाइनों से प्रेस्ट की ताकत को अच्छे से समझा जा सकता है हर साल भारत वर्ष में 16 नवेंबर को राश्टिय प्रेस दिवस मनाया जाता है इस वर्ष की थीम है आर्टिफीशल इंटेलिजन्स के यूग में मीडिया नमस्कार मैं हर्ष जयस्वाल मास कौम डिपार्टमेंट से आज हम आए रामा आयूर्वेदिक मेडिकल कॉलेज में तो आज हम यहां के कुछ छात्राओं से बात करेंगे उनसे कुछ सवाल जवाब करेंगे जी आपका नाम शिवांगी जी यह बताइए आपके दैनिक जी शिडियूल होता है में कॉलेज भी जाना होता है सो मारे पास टाइम लिए कि हम ऐसा पेपर पढ़े बैट करके या कुछ भी जो प्रिंट मीडिया रिलेटेड है सो हमारे लिए सोशल मीडिया ज्यादा यूसफुल होता है कि हम कहीं भी बैठे हैं तो फिर फोन अन कर ल हागा रहा है और क्या चीज़ ही च़ेंज हो रही है क्या डेवल्लफ मैंत करें आघी हम आप आप आपका लगे आप आपके डायत सब्सक्रीव ज्यादा मैटमौर्ण य 면त्रों नईयोक्ता कि प्रेंट मेडिया या सोशल मेडिया मीडिया पर लोगों का क्या इंपक्ट पड़ रहा है पॉजिटिव या नेगेटिव लोगों को कानेक्ट करता एक दूसरे के साथ और दूसरा इसका इंफलन्स यह है कि यह जो भी वाइसलेस पीपल यह उनको वाइस देता है जहां पर लोगों के साथ अगर कभी भी इंजसिस हो रही है तो लोगों को पाता चाल रहा है कि क्या हमारे सोसेटी में क्या इंप्लिमेंट हुए जो लोगों तक पहुंचा रहे है आपकी क्या रहा है इस पर मीडिया को इंपाक्ट है वी फॉजिटेव भी है और निगतिव भी है तो में सवाल अपसे ये है कि कि print media और social media में से कौन सा बहतर है मेरे मुताविक social media जादा बहतर है क्योंकि इसमें कम समय में जादा जानकरी है कि उपलबधी होती है और हमें connectivity जादा देशों की मवजूद हो रही है कई सारी जो छूपी culture थे वो हमें जानने को मिल रहे है क्योंकि लोग अपने छोटे छोटे प्लैटफॉर्म उनको मिल चुका है यूजुली जो हम नेपोटिजम कहते हैं वो अब इसके थ्रू नहीं हो पाता सब अपना शोकेस करते हैं और जनता सब देखती है उसको तो रियलिस्टिक होता है और ट्रांसपरेंसी होती है इसमें बहुत-बहुत धन्यवाद आपका कीमती समय देने के लिए नमस्कार मैं हूँ सिरिस्टर पार्टी पत्रकारिता एवं जलसंचारवी बाग से स्वागत है आपका रामा न्यूज में राष्ट्री प्रेश दिवस के अप्षर पर मौझूद है हमारे साथ रामा विश्विद्याले की कॉंटेंट राइटर निया त्रेपाटी में हैं बहुत-बहुत शॉगत है आपका मैं धन्यवाद राष्ट्री प्रेश दिवस के अप्लक्ष में मैं आपसे एक प्रशन पूछना चाहता हूँ कि मीडिया का क्राइम पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है देखें, मीडिया को पत्रिकारिता को यानि पत्रिकारिता को चौथा स्तंब माना चाहता है अकबर इलाबादी की एक मशुहूर शायर रहे हैं, उनकी एक शायरी में पढ़ना चाहूंगी कि खीचो ना कमान, ना तलवार निकालो जब तोप मुकाबिल हो तो अकबार निकालो तो इससे आप समझ सकते हैं कि जो पत्रिकारिता का जो रुख है वो किस तरीके से यानि कि जब भी कुछ भी कहीं पर भी चीज़े घाटेत हो रही होती है तो हम अकबार के माध्यम से या फिर न्यूस के माध्यम से और आजकल तो डिजिटल जनलिजम के माध्यम से बखू भी जानती है अब आपका जिससा प्रश्ण है कि मीडिया का जो सवाल भार जो के बारे में बताया इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी तो आज हम उनसे कुछ सवाल पूछेंगे तो विशाली मैं प्रेस की फ्रीडम से क्या समझती है वंशिका ये I really appreciate the question freedom of press उतनी ही important है उतनी ही महत्वपून है जितना मेरा और आपका सांस लेना हम अगर इस धर्ती पर सांस नहीं लेंगे तो हम मर जाएंगे अगर प्रेस को ये freedom नहीं दी जाएगी तो democracy खत्म हो जाएगी मेरे समझ से democracy को जीवन्त रखने के लिए press is the most important medium इसलिए हम इसको fourth estate कहते हैं besides legislature, executive and judiciary this is the most important wing of democracy which actually helps in breathing भारत विश्व का सबसे बड़ा लोगतांत्रिक देश माना जाता है मेडिया देश में कानून विवस्ता मजबूत करने का काम करती है सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी से लेकर आम आदमी के मौलिक अधिकारों की रक्षा भी करती है इसलिए बहुत जरूरी है कि मेडिया पूरी इमानदारी एवं सतंतर रूप से काम करे धन्यवाद